तो चलिए बात करते हैं कि अगर किसी व्यक्ति की कुंडली के 11th house में jupiter हो, ठीक है, तो क्या उसके रिजल्ट्स होते हैं, चलिए देखते हैं। तो आ, ये मैंने एक एग्जांपल चार्ट भी यहाँ पर बगल में लगा रखा हुआ है, आप देख सकते हो। इसमें आपको दिखेगा कि अगर आप यहाँ से गिनोगे पहला घर, तो पहला घर, दूसरा घर, तीसरा घर, चौथा घर, पांचवा घर, छठा घर, सातवां घर, आठवां घर, नौवां घर, दसवां घर और ये है ग्यारहवां घर। इसमें आप देखो कि ये जो जे लिखा हुआ है ये jupiter यानी कि गुरु है, और ये जो एम ए है मार्स मंगल, और जो इनके कुंडली के ग्यारहवें घर में गुरु और मंगल की युति बनी हुई है, और ये नेपच्यून है जो कि वैदिक ज्योतिष में नहीं माना जाता। तो ये कॉम्बिनेशन इस चार्ट में हम लोग एग्जाम्पल चार्ट में भी समझेंगे कि जब इनके जीवन में jupiter की महादशा आई या इनके जीवन में jupiter के क्या क्या रिजल्ट्स हुए, ठीक है। लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि एक नॉर्मल व्यक्ति की कुंडली में जिसकी कुंडली में गुरु ग्यारहवें घर में हो, क्या रिजल्ट देता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला पॉइंट लिखा हुआ है कि गुड सोशल सर्कल। देखिए क्योंकि 11th house में हम क्या क्या चीजें देखते हैं, तो हम हमारा सोशल सर्कल आता है, हमारे बड़े भाई बहन आते हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली वहां पर आ, हमारे Gains आते हैं कि हम कहाँ से किस तरीके से पैसे कमाएंगे, हमारा सोर्स क्या होगा। बेसिकली जो हमारे प्रॉफिट्स होते हैं लाइफ के ना, वो हम 11th house से देखते हैं, और कमाने के बाद जो हम वेल्थ सेव करते हैं उसको हम देखते हैं सेकंड हाउस से। तो जो 11th house में हम लोग देखेंगे वो हम Gains देखेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है कि अगर किसी के jupiter 11th house में हो तो उनका जो सोशल सर्कल है बहुत अच्छा होता है। पहला पॉइंट आप देखिए गुड सोशल सर्कल। अब इसका देखिए सबसे बड़ा ऑब्वियस बात है कि अगर किसी के ग्यारहवें घर में गुरु बैठेंगे तो वो उस व्यक्ति के जो इर्द गिर्द लोग होंगे, जो उसके आसपास लोग होंगे, बड़े ही अच्छे होंगे, बड़े सात्विक स्वभाव के होंगे, उनका जो विचार होगा उस व्यक्ति के लिए अच्छा होगा, मतलब ओवरऑल अच्छा है। उसके जो दोस्त होंगे वो अच्छे होंगे। ऐसा नहीं है कि मतलब उनको बुरे दोस्तों की संगति नहीं मिलेगी, नॉलेजेबल लोग उनके आसपास रहेंगे, अच्छे लोग जो जिन अच्छे विचार रखने वाले लोग हैं, ठीक है। और ऐसे लोग ना जिनके jupiter 11th house में होता है, ये अट्रैक्ट करते हैं लोगों को, ठीक है। इनके अंदर एक क्वालिटी होती है कि ये कोई भी कितना भी बड़ा आदमी हो, एक बार इनसे बात करके जरूर जाएगा, because इनका jupiter इतना अच्छा होता है कि सामने वाले को फोर्स कर देता है कि एक बार तो इस आदमी से बात करो आप, ठीक है। वो क्वालिटी ही है jupiter 11th house की। देन थर्ड पॉइंट अगर बात करें तो स्टेबल इनकम देता है। देखिए गुरु जो है एक्सपेंशन का काम करते हैं, ठीक है। किसी के व्यक्ति की कुंडली में अगर ग्यारहवें घर में बैठेंगे तो 11th house जो कि Gains का होता है उसको एक्सपैंड करेंगे। लेकिन गुरु विश्वास करते हैं स्टेबिलिटी पे। तो अगर किसी के jupiter 11th house में होगा तो ऐसा व्यक्ति, मतलब आप ऐसे समझो कि जरूरी नहीं है कि वो बहुत ज्यादा करोड़पति आदमी हो, ठीक है, क्योंकि गुरु कभी बहुत अमीर बनाने का वादा नहीं करते, लेकिन ये गारंटी है कि वो आदमी एक स्टेबल इनकम जरूर कमाएगा। मतलब उसकी कहीं ऐसी अच्छी जॉब होगी जहां से वो अपने खर्चे के लिए, अपने घर का पूरा खर्चा उठाने के लिए उतनी इनकम कमा लेता होगा कि उसके घर का खर्चा निकल जाए अच्छे से, ठीक है। जो जो उसके डिजायर्स हैं, बेसिक डिजायर्स वो पूरे हो जाए। ऐसा नहीं कि वो रेंज रोवर के सपने देख रहा है तो वो गुरु पूरे कराने का वादा नहीं करेंगे, लेकिन उसके बच्चे की एजुकेशन, उनका खर्चा एक नंबर क्वालिटी का करा देंगे। jupiter का इतना होता है, ठीक है। देन फोर्थ पॉइंट देखते हैं हम लोग कि गुड फॉर एल्डर सिबलिंग्स। तो अगर किसी व्यक्ति के 11th house में गुरु बैठ जाए तो वो उसके बड़े भाई बहनों के लिए बहुत अच्छा होता है। वो लोग अपने जीवन में, क्योंकि एक्सपेंशन का, ग्रोथ का कारक है गुरु, तो जिनके भी 11th house में jupiter बैठेंगे वो लोग के जो बड़े भाई बहन होते हैं वो जीवन में बहुत अच्छा करते हैं, ठीक, वो गारंटीड है कि वो जो एल्डर सिबलिंग्स हैं उनको लाइफ में बहुत आगे लेके जाएगा और उनके रिलेशनशिप भी दोनों की बहुत अच्छी रहती है। लेकिन मैंने एक लास्ट में यहाँ पर स्टार मार्क लगा के लिखा हुआ है कि Jupiter should not be alone, ठीक है, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर गुरु अकेले होंगे तो आप सारे रिजल्ट्स को उल्टा पुल्टा पाओगे, आपको विश्वास ही नहीं होगा कि ऐसा कैसे हो रहा है, गुरु तो 11th house में इतने अच्छे होते हैं। लेकिन चूंकि 11th house के कारक होते हैं jupiter, और अगर अकेले बैठ जाएं तो एक कॉन्सेप्ट होता है कारक भाव नाशम का। तो अगर गुरु अकेले 11th house में बैठ जाएं तो कारक भाव नाशम कर देते हैं, जिसकी वजह से ये सारी चीजें आपको इतने अच्छे तरीके से नहीं मिलेंगी। या तो इस व्यक्ति का सोशल सर्कल खत्म रहेगा, या तो उस व्यक्ति के जो एल्डर ब्रदर सिस्टर है उनसे रिलेशन अच्छे नहीं होंगे, या तो वो स्टेबल इनकम नहीं कमा पा रहा होगा, वो पैसा अच्छा पा रहा है लेकिन स्टेबल नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है। तो क्योंकि jupiter स्टेबिलिटी दिखाता है, तो अगर गुरु अकेले हैं तो फिर वो गुरु का रिजल्ट नहीं पा रहा। मतलब अगर वो वो आदमी अगर परेशान है, स्टेबल इनकम उसको नहीं मिल रही है, तो आप समझोगे कि ये jupiter का अच्छा रिजल्ट नहीं है और कहीं ना कहीं कारक भावनाशम का रिजल्ट मिल रहा है, इसलिए उस व्यक्ति को इतनी ज्यादा परेशानी झेलनी पड़ रही है, ठीक है। Desire is easily fulfilled. अब देखिए, गुरु अगर डिजायर को पूरा करने का, इच्छा को पूरा करने का अगर जिम्मेदारी ले रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि उस आदमी को मेहनत करके तो पूरा कराएंगे नहीं, इजीली मिलेगा उसको। तो अगर jupiter 11th house में हो तो व्यक्ति की जो इच्छाएं हैं आसानी से पूरी हो जाती हैं, उनको बहुत ज्यादा हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं होती। आप जो वो बेसिक इच्छाएं उनकी होती हैं बड़े आराम से पूरी हो जाती हैं। तो ये मतलब jupiter 11th house ना इजीनेस दिखाता है लाइफ में। अगर jupiter 11th house में है तो आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, कम मेहनत में आपको वो चीजें मिल जाएंगी जो बाकी दुनिया को बहुत ज्यादा मेहनत के बाद मिली। नेक्स्ट स्लाइड देखें अगर तो देखिए, jupiter 11th house में हो तो व्यक्ति अर्न फ्रॉम लेजिटिमेट सोर्सेस, मतलब उसको भाव ही नहीं आता गलत तरीके से पैसा कमाने का। अगर उसको अंडर द टेबल कोई पैसा दे रहा है तो वो बिल्कुल डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड मना कर देगा कि मैं इन सब चीजों पर विश्वास नहीं करता, मुझे ऐसा पैसा नहीं चाहिए। वो ये सोच वाले होते हैं कि यार ये पैसा नहीं फलेगा, ये मतलब मेरे लिए अच्छा नहीं है, सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं। मतलब ओवरऑल आप समझो कि jupiter का अगर इम्पैक्ट 11th house Gains पे आ रहा है तो ऐसा आदमी हमेशा कोशिश करेगा कि वो सही तरीके से पैसा कमाए, चाहे कोई उसको जबरदस्ती लाके 10 लाख रुपए गलत तरीके से देगा तो वो सीधे मना कर देगा कि मुझे इस टाइप का पैसा नहीं चाहिए, किसी भी तरीके से 11th house में प्रभाव आ रहा हो। तो ऐसे लोग ना मतलब जुबान को ज्यादा कीमत देते हैं पैसे से, ठीक है। तो ये आप मत समझो कि इन्होंने अगर किसी को जुबान दे दी उसके बाद आप इनको 1 करोड़ रुपए दे दो, ये आदमी पलटने वाला नहीं है। तो ये jupiter समझ रहे हो आप, गुरु है, उनको व्यवहार ज्यादा मैटर करता है, समाज ज्यादा मैटर करता है, ना कि पैसा और इन सब चीजों से।
नेक्स्ट पॉइंट है well educated and behaved spouse. अब देखिए अगर jupiter 11th house में बैठे तो यहाँ से नाइन्थ एस्पेक्ट डालते हैं अपने स्पाउस, मतलब स्पाउस के घर में, तो उसकी वजह से प्रॉमिस करते हैं एक अच्छा एजुकेटेड और वेल बिहेव्ड स्पाउस मिलता है इनको, जो कि काफी ब्यूटीफुल गुड लुकिंग होते हैं और उनकी वजह से समाज में आपकी इज्जत बनी रहती है, वो भी आपको हेल्प करते हैं, ठीक है। एनी हाउ वो आपको हर तरीके से आपका सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे, आपके लिए एक पिलर बन के खड़े रहेंगे, क्योंकि jupiter का एस्पेक्ट जा रहा है और नाइन्थ एस्पेक्ट जाता है तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन। एक मैंने इनके में चीज देखी है कि ऐसे लोग ना, क्योंकि jupiter का नाइन्थ एस्पेक्ट गुरु को रिप्रेजेंट करता है कि हमारा गुरु कौन होगा, तो जिनका गुरु मतलब नाइन्थ एस्पेक्ट पत्नी के घर में जाता है, वो लोग पत्नी की बात बहुत मानते हैं, किसी की नहीं सुनेगा वो आदमी, लेकिन पत्नी की जरूर सुन लेगा। तो ये एक चीज अच्छी होती है कि इन लोगों को पत्नी की सुननी भी चाहिए, क्योंकि गुरु का नाइन्थ एस्पेक्ट जा रहा है तो वो सही दिशा सही दिशा में ही ले जाएंगे आपको, तो आपको पत्नी की बात माननी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट अगर देखें तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। देखिए jupiter कभी भी आज की खुशी के बारे में बात नहीं करते, हमेशा उनको फ्यूचर और लंबे समय के लिए देखा जाता है, क्योंकि बहुत बड़े प्लेनेट है, साइज में भी बड़े हैं। तो कभी jupiter नहीं बोलते कि आज पैसा डालो कल निकालो, ऐसे करके इन लोगों को इन्वेस्टमेंट ज्यादा अच्छे से नहीं फलता है। इनको हमेशा लॉन्ग टर्म पैसा लगाना चाहिए, काफी ग्रोथ होती है और काफी उसको इनको उसमें बेनिफिट होता है। लेकिन अगर ये लोग चाहेंगे कि आज पैसा लगाएं कल निकाल लें और ऐसे में बहुत प्रॉफिट हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है गुड फॉर चिल्ड्रन। अब jupiter यहाँ पे बैठेंगे तो सेवेंथ एस्पेक्ट फिफ्थ हाउस पे डालेंगे, जो कि बच्चों का घर है, तो ये जो है इनको इनके बच्चों को वेल एजुकेटेड बनाता है, साथ ही साथ इनके भी एजुकेशन का भाव है तो इनकी भी एजुकेशन को, व्यक्ति की भी एजुकेशन को अच्छा रखता है। ऐसे लोग एजुकेशन पे विश्वास रखते हैं, आप समझो कि हाई एजु, हाईली एजुकेटेड होते हैं, एजुकेशन को महत्व देते हैं। देन नेक्स्ट पॉइंट है सपोर्टेड बाय गुरु और फादर फिगर। अगर jupiter 11th house में हो तो 11th house देखिए सपोर्ट का भी होता है कि हमको मदद वहां से मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो अगर गुरु है 11th house में तो आपको अपना गुरु ढूंढना चाहिए कि कौन ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो आपको सही दिशा दिखाए और सही दिशा में ले जाकर आपसे काम कराए, क्योंकि आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी अगर आप एक गुरु से रास्ता पूछ के कोई भी काम करोगे तो वो आपके लिए बहुत काम आएगा। नहीं मिल रहा है तो आप किसी एस्ट्रोलॉजर से कॉन्टेक्ट करो और पूछो कि आपको आपके गुरु कहाँ मिलेंगे, वो आपको इसलिए बता देंगे कि आप इस जगह पे ढूंढो या इन पर्सन से बात करो, तो वो आपके लिए गुरु का काम कर सकते हैं। तो इनके लिए गुरु का बहुत महत्व है। आप समझो कि 11th house जो कि Gains का होता है, आपके घर पैसे रुके हुए हैं तो आप गुरु से सजेशन ले लो, तुरंत वो आपको बता देंगे ऐसा कोई उपाय जो कि आपके लिए बहुत जल्दी काम कर जाएगा और आप उस उपाय को करके आपके जो भी Gains में प्रॉब्लम आ रही है वो सॉल्व हो जाएगी। तो ये बहुत अच्छा पॉइंट है jupiter 11th house का, ठीक है। अब बातें हैं इस चार्ट पे। देखिए इनका 11th house में जो jupiter बैठा हुआ है वो अपने ही घर में बैठा है, मीन राशि में, तो ये तो बहुत ही एक्सट्रीमली बेनिफिक हो गया। और यहाँ पे मार्स बैठा हुआ है जो कि सेवेंथ और ट्वेल्थ लॉर्ड है, तो वो मार्स jupiter को इन्फ्लुएंस जरूर करेगा, लेकिन इनको jupiter ने काफी पैसा दिया और काफी स्टेबल इनकम थी इनकी लाइफ टाइम, अच्छे पैसे कमाई, स्पाउस भी इनकी अच्छी थी और जो इनकी बच्चे थे वो भी अच्छे थे, स्पाउस ने इनको काफी सपोर्ट किया, फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया और कई तरीके से भी फैमिली में पूरा स्टेबल करके रखा उन्होंने। काफी कल्चरल थी, काफी सामाजिक थी, काफी अपने मतलब पति के बात मानने वाली थी। तो ओवर एंड ऑल कई सारी चीजें हैं जो कि jupiter 11th house में होती हैं और काफी अच्छा माना जाता है ये। तो यही सब कहानी है। अगर किसी भी व्यक्ति के 11th house में jupiter हो तो उनको इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए कि आप कैसे अपनी लाइफ को सही कर सकते हो। जनरली jupiter 11th house में हो तो मैं यही लोगों को बोलता हूँ कि आप गलत तरीके से पैसे कमाने की कोशिश ना करें, क्योंकि आपको वो, वो फलेगा नहीं। आप कहीं ना कहीं उस पैसे को ले जाके डुबा दोगे, कहीं ना कहीं लुटा दोगे। तो आप ज्यादातर कोशिश करो कि आप गलत तरीके से पैसे ना कमाओ, वो आपके लिए बेनिफिट होगा। और एक चीज का और ध्यान रखो कि अपने जो एल्डर ब्रदर हैं या एल्डर सिबलिंग्स हैं उनसे अपने रिलेशन खराब मत करो, क्योंकि jupiter 11th house है तो वो आपको मजबूरी में एक दिन उनके पास ले ही जाएगा। तो अगर उनसे रिलेशनशिप आपकी खराब हो रही है किसी वजह से, क्योंकि बहुत सारे कॉम्बिनेशंस होते हैं, तो अगर हो रही है तो आप उसको सही करने की पूरी कोशिश करो। देन एक पॉइंट और है कि अगर jupiter अकेला है यहाँ पे तो कारक भावनाश्रम का कॉन्सेप्ट थोड़ा नेगेटिव हो जाता है। कई सारी चीजें इसमें से होती हुई आपके जीवन में नहीं दिखेंगी, बिकॉज कारक भावनाश्रम में कई सारी चीजें जो हैं हमसे छीन ली जाती हैं।